भारत में मौजूदा इन्वेस्टमेंट टूर जीडीपी रेशियो सिर्फ 31 प्रतीशत है जो कि साल 2007 आठ की आर्थिक मंदी के समय भी 38 प्रतीशत था नोटबंदी और जीएस्टी का असर अभी भी अर्थवेवस्था में मौजूद है New York की Data Analysis Company CEIC Data के मुताबिक भारत की जीडीपी के मुकाबले निवेश मार्च तिमाही के अंत तक 30.8 प्रती रहा दिसंबर तिमाही में ये आकड़ा 30.1 प्रती था साल 2004 से यानि पिछले 14 साल में Investment to GDP रेशियो का वासत 35.1 प्रती रहा है और ये आकड़ा 41.2 प्रती के साथ सितंबर 2011 में अपने उचतम स्तर पर पहुँचा था और नोटबंदी के बाद ये 29.6 प्रती के साथ निउन्तम स्तर पर आ गया था साल 2012-13 में भी Investment to GDP रेशियो में थोड़ी गिरावट आई थी पर उसका कारण अंतराश्ट्य उलट फेर और कच्चे तेल की कीमत में जोरदार बढ़त थी लेकिन अभी की गिरावट के पीछे सरकार की अंदरूनी नीतियों को कारण बताया जा रहा है निवेश के बढ़ने से विकास भरता है और अगर ये रुख जाए तो GDP के बढ़ने के बावजूत तरकी रुख जाती है नूडबंदी और GST के कारण देश की विकास दर लगभग पांच तिमाहियों तक काफी धीमी रही जिसका असर अभी भी अर्थवेवस्था में देखने को मिल रहा है समराज शर्मा गो न्यूज